जो काम आप मुसलमानों को करना चाहिए था वो एक नॉन मुस्लिम कर रहा है, ठीक है।
इतनी बड़ी लंबी डिटेल पड़ी है मेरे सामने।
बहुत दफ़ा आपने भी देखा होगा कि पाकिस्तान ने भी बहुत सारे जो मछेरे हैं इंडियन, उनको भी रेस्क्यू किया।
कोई ऐसा होगा ना उसमें क्रू मेंबर जो पाकिस्तानी होंगे उनको कहेंगे कि इनको ले जाओ, बाकियों को छोड़ दो।
आपकी छाती पे तो दर्द होगा, मगर मैं क्या करूं रिबा जी, कौमुल काफरीन ही इस इलाके, इस खित्ते का जो।
जय हिंद दोस्तों, मेरे चैनल Modi Days में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों आज Pak Media बात करें कैसे भारतीय नेवी ने सोमाली पायरेट से तेईस पाकिस्तानियों को बचाया है। तो पाकिस्तानी मीडिया कह रहा है कि इस पे पाकिस्तानी सरकार को भारतीय सरकार का thank you करना चाहिए। और पाकिस्तानी मीडिया ये भी कह रहा है कि सोशल मीडिया पे उन पाकिस्तानियों की वीडियोस वायरल हो रही थी जिसमें वो पाकिस्तानी इंडियन नेवी जिंदाबाद कह रहे थे। और पाकिस्तानी मीडिया ये भी कह रहा है कि अगर पाकिस्तानी सरकार ने इंडियन नेवी का thank you नहीं कहा तो फ्यूचर में हो सकता है कि इंडियन नेवी पाकिस्तानियों को नहीं बचाएगी। तो Pak Media आज इसके बारे में रोना धोना कर रहा है कैसे भारतीय नेवी ने पाकिस्तानियों को बचाया और पाकिस्तानी नेवी कुछ कर नहीं पाई। दोस्तों ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार न करके वीडियो देखते हैं।
इंडियन नेवी ने 23 पाकिस्तानियों को रेस्क्यू किया है फ्रॉम सोमाली पायरेट्स। तो क्या पाकिस्तान अब thank you india बोलेगा?
जो काम आपके पाकिस्तानी पाकिस्तानी सॉरी मुसलमानों को करना चाहिए था वो एक नॉन मुस्लिम कर रहा है, ठीक है।
इतनी बड़ी लंबी डिटेल पड़ी है मेरे सामने कि मैं अगर पढ़ना शुरू करूं तो हमारे प्रोग्राम के बत्तीस तैंतीस मिनट ही कम पड़ जाएंगे।
जी जी बिल्कुल, मगर ये है कि ये सिंगल साइड है। बहुत दफ़ा आपने भी देखा होगा कि पाकिस्तान ने भी बहुत सारे जो मछेरे हैं इंडियन, उनको भी रेस्क्यू किया है। उसके अलावा और भी कंट्रीज़ हैं। अभी रिसेंटली आपने पाकिस्तानी नेवी का एक देखा होगा, उन्होंने भी जो है ना रेस्क्यू किया काफ़ी लोगों को। तो हमें एटलीस्ट जो है जो हमारी फ़ौज है उनको तो हम अप्रिशिएट करते हैं।
तो वैसे तो अब ये कहेंगे अगर आप आ, पाकिस्तान की तरफ से कहा जाएगा कि देखिए इंडियन नेवी की मैं तारीफ कर रही हूँ तो मुझे नहीं करनी चाहिए, आपको करनी चाहिए। ये पाकिस्तानी गवर्नमेंट को कहना चाहिए कि जनाब शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमारे लोगों को बचाया। ये ऐसे मौकों पर पीछे नहीं रहना चाहिए, जो सच है सच को मानना चाहिए और सच मान के आगे बढ़ना चाहिए। हैं जी, शहबाज शरीफ साहब की तरफ से कोई ट्वीट किया जाएगा नरेंद्र मोदी साहब के लिए कि नरेंद्र मोदी साहब बहुत शुक्रिया, thank you so much, आपने जो है हमारे फिशरमैन को बचाया, तेईस ट्वेंटी थ्री पाकिस्तानी उसको आपने आपकी नेवी ने सेव किया है। क्या ऐसा कुछ होगा तो ऐसा जरूर होना चाहिए। और अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो नेक्स्ट टाइम उन्होंने पता क्या करना है, उन्होंने ये करना है कि कोई ऐसा होगा ना उसमें क्रू मेंबर जो पाकिस्तानी होंगे उनको कहेंगे कि इनको ले जाओ, बाकियों को छोड़ दो।
इंडियन नेवी ने जो बचाया फ्राइडे को ही बचाया है, जुम्मा वाले दिन, ठीक है ना। 23 आपके क्रू थे और ये ऑपरेशन 12 घंटे चला है और इसमें सिर्फ ये नहीं हुआ कि उनको जाकर के डूबने से बचा लिया, लड़ाइयां लड़ी हैं भारत के सोल्जरों ने, जान लगाई अपनी, आपके काफिरों ने मोमिनों को बचाने के लिए जान लगा दी। इंडियन नेवी के ins trishul के लोग वहां पहुंचते हैं, उस शिप के ऊपर वो लड़ते हैं उन समुद्री लुटेरों से। और फिर अब आप ये देख लीजिए कि अब आप क्या कीजिएगा, कौमुल काफरीन के ऊपर जो है कल जो है थोड़ा कचरा डाल दीजिएगा, ठीक है। बाकी यही है, मोदी जी ने कहाँ मदद नहीं की, मोदी जी के रेस्क्यू में वो हिंदू मुसलमान हमारी सोच ही नहीं है। प्रधानमंत्री मोदी ने तुर्की की हेल्प हेल्प करी, प्रधानमंत्री मोदी ने आ, क्या नाम है पैलेस्टाइन की हेल्प की, प्रधानमंत्री मोदी ने जॉर्डन की हेल्प की, प्रधानमंत्री मोदी ने कोई भी ऐसा देश नहीं है जिसका कोई भी रिलीजन रहा उसकी हेल्प ना की। अफगानिस्तान को कितनी बार हेल्प की। हम सबकी मदद करेंगे और ये आने वाला समय होगा, आपकी छाती पे तो दर्द होगा, मगर मैं क्या करूं रिबा जी, कौमुल काफरीन ही इस इलाके इस खित्ते का जो जो नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर होगा वो कौमुल काफरीन ही होगा। दहशतगर्द मुल्क भारत ही होगा। और कल ऐसी दहशतगर्दी मचाई भारत ने, तेईस पाकिस्तानी बचा लिए। बताइए दहशतगर्दी की हद है? आप कहीं नहीं पाए कि हमारे यहाँ पे जुल्म होता है, मुसलमानों को मारते हैं। दहशतगर्दी है ना ये भारत की, कि आपको झूठ बोलने का मौका ही नहीं दिया, बचा लिया उन्होंने बेचारे उन पाकिस्तानियों को। उन तेईस लोग, आपको तेईस लग रहे होंगे, अगर उनके घर में पांच लोग भी हैं तो जरा आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, पांच तीन पंद्रह, पांच दूना दस और एक ग्यारह, एक सौ पंद्रह लोग तो बचे। इनके परिवार में होंगी, माएँ होंगी, बच्चे होंगे, सबको ही होगा ना, उनका खाना पीना खिलाने वाले माँ बाप होंगे, सबकी जिंदगियां दी ना उन्होंने।
ऐसे ही है।
सिर्फ तेईस मत देखिए। आज वो क्या करें, नफरत करें? नहीं। चलिए सीटी बजा दिया।
मीठा मीठा सा ऑपरेशन है ये, बिल्कुल ऐसे नहीं है। ये बड़ा जान जोखों वाला ऑपरेशन होता है, इसमें आपकी जान भी जा सकती है, आपका बहुत बड़ा कोई नुकसान भी हो सकता है और एट टाइम्स then मुल्क के लिए मसला भी बन सकता है। Then वो सिर्फ ये होता है कि सिर्फ ये नहीं है कि आपको मज़ीद नेवी भी बुलानी पड़ सकती है। और मज़े की बात यह है कि बहुत सारा जो सोशल मीडिया है इस वक्त भारत का, वो सारे का सारा इसको बड़ा हाईलाइट कर रहा है कि जनाब देखें पाकिस्तानी जो हैं वो india zindabad के नारे लगा रहे हैं, इंडियन नेवी जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं। सो हमें इस चीज़ को देखना है कि बजाय इसके कि ये देखें कि इंडियंस क्या कर रहे हैं, पाकिस्तान को अपने मैरीटाइम डोमेन में एक्टिव होने की ज़रूरत है, क्योंकि पाकिस्तान का जो अगला जो होना है ना।
मैच होना है वो नेवी के ग्राउंड में होना है, वो समंदरों में होना है, वो मैच कहीं आपका ज़मीन पे नहीं होना। हमारी बहुत सारी इन्वेस्टमेंट जो है वो ज़मीन पे है, हवा पे एंड नेवी के अंदर इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत है। Where India is putting lot of money, India is putting money in navy because India को पता है इस चीज़ का कि अब चाइना की बहुत बड़ी नेवी है, अमेरिका की बड़ी नेवी है, एंड then फिर जो उनके ट्रेडिशनल पार्टनर्स हैं क्वाड के, वो बहुत बड़े हैं। एंड then जब से india ने ये इंडो पैसिफिक अपनी डॉक्ट्रिन्स इंट्रोड्यूस कराई हैं और इंडो पैसिफिक के अंदर हर तमाम ममालिक ने अपनी अपनी डॉक्ट्रिन्स लेके आए हैं, तब से india के लिए वो बार बार इसीलिए तो पुरी साहब कह रहे हैं कि we are a resident power, so हमें free inclusive, free open inclusive जो है रूल्स बेस्ड ऑर्डर चाहिए। सो ये india की वो कह रहे हैं हमारी बारी आ चुकी है, हमें बारी दें, हमें हमें हमारा रास्ता दें, हमें हमारा रास्ता जो है वो दिया जाए।
चलिए दोस्तों इस वीडियो में बात करते हैं। तो जिस पाकिस्तानी ने कहा कि पाकिस्तानी नेवी ने भी भारतीयों को बचाया है, तो मुझे जितना याद है आखिरी बार बचाया था 20 साल पहले, 2008 के पहले। तो इतनी पुरानी चीज़ ये बंदा कह रहा है, अभी पाकिस्तानी नेवी ने भारतीयों को बचाया, ऐसा मैंने कभी नहीं सुना। और पाकिस्तानी मीडिया जैसी है, ये अगर सच में हुआ होता तो ना बोले भी ना रह नहीं पाते, तो ऐसा कभी नहीं हुआ। और आखिरी बार जो मैंने देखा था वो भी 20 साल पहले देखा था, तो ऐसा कुछ भी नहीं है जो इस बंदे ने कहा है। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि भारतीय नेवी ने पहली बार पाकिस्तानियों को नहीं बचाया, कुछ महीने पहले भी पाकिस्तानियों को उन्होंने बचाया था। और भारतीय नेवी ने कहा है कि समुंदर में जिनको भी मदद की ज़रूरत होगी भारतीय नेवी उनकी मदद करेगी, और ये उसी का हिस्सा है। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.